તો શરૂઆત કરીએ ઉત્તર પ્રદેશની બસ્તીમાં વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીએ આજે ચૂંટણીમાં પહેલીવાર છપ્પન ઇંચની છાતીનો ઉલ્લેખ કરી કોંગ્રેસ અને સમાજવાદી પાર્ટી ઉપર કરારો હુમલો કર્યો. બંને પાર્ટીઓને પાકિસ્તાનના હમદર્દ ગણાવ્યા તેમણે. સાથે તેમણે કહ્યું કે મોદીનું ભારત કોઈથી ડરતું નથી.
पाकिस्तान तो पस्त पड़ गया है, लेकिन उसके हमदर्द सपा कांग्रेस वाले अब भारत को डराने में जुटे हैं। ये लोग कहते हैं, हमें सुनाते हैं, उनको मालूम नहीं होता छप्पन इंच क्या होता है। ये कहते हैं पाकिस्तान से डरो, उसके पास एटम बम है, एटम बम। आज भारत में मोदी की मजबूत सरकार है। भारत हमें डराने वालों को कभी भी बख्शेगा नहीं, ये भी साफ है।
તો પશ્ચિમ બંગાળના સંદેશ ખાલીને લઈને ગૃહમંત્રી અમિત શાહે મમતા સરકાર ઉપર મોટો હુમલો કર્યો. ન્યૂઝ એટીન ઇન્ડિયા સાથેના એક્સક્લુઝિવ વાતચીતમાં અમિત શાહે કહ્યું કે બંગાળમાં મહિલા મુખ્યમંત્રીની નાકરી નીચે ધર્મના આધાર ઉપર મહિલાઓનું શોષણ કરવામાં આવ્યું.
क्या आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा बंगाल के इलेक्शन का?
देखिए, संदेश संदेश खाली चुनावी मुद्दा नहीं है।
जी।
एक महिला मुख्यमंत्री के नाक के नीचे सालों तक धर्म के आधार पर महिलाओं का शोषण होता रहे और महिला मुख्यमंत्री इसलिए कुछ न करे कि शोषण करने वाले इनके कार्यकर्ता हैं, इनकी वोट बैंक का हिस्सा है। इससे ज्यादा शर्मनाक बात कोई हो ही नहीं सकती। ये इलेक्शन का मुद्दा नहीं है, ये देश की सुचिता का मुद्दा है। शासन किस तरह से चलना चाहिए? आपकी वोट बैंक को एड्रेस करने के लिए महिलाओं का आप शोषण करने दोगे? हम निश्चित रूप से इस मुद्दे को इलेक्शन के समय में भी और इलेक्शन के बाद भी बंगाल की जनता के बीच में ले जाए।
તો સાથે જ અમિત શાહે અરવિંદ કેજરીવાલના જામીન ઉપર પણ પોતાનું નિવેદન આપ્યું. ન્યૂઝ એટીન ઇન્ડિયા સાથેની એક્સક્લુઝિવ વાતચીતમાં તેમણે કહ્યું કે ચાર જૂને કેજરીવાલ જેલમાં હશે. અમિત શાહે કેજરીવાલના જામીન ઉપર આવેલા નિર્ણયને લઈને કહ્યું કે કોઈપણ વ્યક્તિ તેમના કામકાજ માટે વચગાળાના જામીન નથી મળ્યા.
अरविंद केजरीवाल अपनी रैलियों में अक्सर कहते हैं कि 2 जून के बाद मैं जेल जाऊंगा नहीं नहीं जाऊंगा, ये तय करेंगे 4 जून के नतीजे। इंडिया अलायंस अगर सरकार में आता है तो मुझे जेल नहीं जाना पड़ेगा,
जहां तक मेरी समझ है उनको एक जून को ही जाना है, तो चार जून को तो वो जेल में ही होंगे।
सरेंडर करना है। लेकिन आपने भी एक स्टेटमेंट दी कि ये स्पेशल ट्रीटमेंट है।
नहीं, मैंने तो जजमेंट के बारे में की, केजरीवाल जी के बारे में नहीं किया है।
जी, क्यों आपको लगता है कि ये जजमेंट खास है?
देखिए, किसी भी व्यक्ति को अपने कामकाज के लिए इस तरह से इंटरिम बेल नहीं मिला है। मानो कोई चार्टर अकाउंटेंट होगा, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट होगा, कोई किसान की बुआई का समय हुआ होगा, कोई हज्जाम की दुकान चला रहा होगा, तो उनके भी तो कामकाज है।
તો આ તરફ હરિયાણાના મહેન્દ્રગઢમાં સભા દરમિયાન કોંગ્રેસ નેતા રાહુલ ગાંધીએ વડાપ્રધાન મોદી પર પ્રહાર કર્યા. કહ્યું કે પ્રધાનમંત્રી મોદી સોળ લાખ કરોડનું દેવું માફ કરી શકે છે તો કોંગ્રેસ પાર્ટી ખેડૂતોનું દેવું માફ કરશે.
अरे भाई, अगर वो 16 लाख करोड़ रुपए माफ कर सकता है तो हम किसानों का कर्जा माफ कर सकते हैं। मैंने तो मन बना लिया है, जितना पैसा नरेंद्र मोदी ने अरबपतियों को दिया उतना हम किसानों को, मजदूरों को, गरीब लोगों को देने जा रहे हैं। और मेरा इंडिकेटर है भाई और बहनों, मैं, मेरा इंडिकेटर है, जितना ये मीडिया वाले चिल्लाएंगे उतना ज्यादा पैसा मैं ठकाठक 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 डालूंगा।
તો આ તરફ લોકસભા ચૂંટણીના પરિણામમાં કોંગ્રેસને ઘણી આશા છે. પ્રદેશ કોંગ્રેસના પ્રભારી મુકુલ વાસનિકે કહ્યું કે ગુજરાતમાં કોંગ્રેસ દસથી વધુ બેઠક જીતી રહી છે.
गुजरात में हम पहले से ही कहा करते थे कि 10 से अधिक सीटों पर जीतने का, लोगों के समर्थन का हमें पूरा भरोसा है और ये आश्चर्य नहीं होगा अगर इस तरह के परिणाम गुजरात में आते हैं तो। और पूरे मुल्क में परिवर्तन की लहर चली हुई है। चार तारीख को जब वोटों की गिनती होगी, मैं समझता हूं कि यहाँ पर परिवर्तन होगा। हम यहाँ पर आज हमारे तमाम प्रत्याशियों से मिलेंगे, जिले के एवं शहर के अध्यक्षों से मिलेंगे और उनके तमाम साथियों से बातचीत करते हुए ये प्रक्रिया के आखिरी तक वो सजग रहे, ध्यान रखे और ये बात का एहसास रखे कि चुनाव की प्रक्रिया खत्म होने में और भी समय बचा है।
હવે નજર.